नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel update your GS में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम CTET के CTET में जो SCIENCE SCIENCE के क्वेश्चन तीस नंबर पूछे जाते हैं जूनियर में, उससे संबंधित हम दस क्वेश्चन लेके आए हैं और व्याख्या सहित दस क्वेश्चन हैं जो CTET 2020 के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण हैं। तो दोस्तों, समय को न बर्बाद करते हुए हम पहले प्रश्न पर चलते हैं। हमारा पहला प्रश्न है, पहला नंबर प्रश्न है, कोशिका भित्ति वाला सबसे छोटा सजीव जीवन है। कोशिका भित्ति वाला सबसे छोटा सजीव जीवन है। Option A yeast, option B शैवाल, option C cyanobacteria, option D जीवाणु। तो दोस्तों आपको बता दें कि जीवाणु एक कोशिकीय जीव है। इसका आकार लगभग कुछ मिलीमीटर का ही होता है। ये अपकेंद्रिका कोशिका भित्ति युक्त एक कोशिकीय सरल जीव हैं जो प्रायः सर्वत्र पाए जाते हैं। कोशिका भित्ति मुख्यतः सेलुलोज की बनी होती है। यह एक बहुत जटिल पदार्थ होता है। कोशिका भित्ति पौधों, कवक तथा बैक्टीरिया की कोशिकाओं को अपेक्षाकृत कम तन विलयन में बिना फटे बनाए रखते हैं। तो इसलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन डी, जीवाणु। कोशिका भित्ति वाला सबसे छोटा सजीव जीवन है जीवाणु है। ठीक है दोस्तों, दोस्तों हम क्वेश्चन को देखेंगे, क्वेश्चन के आ, उसके व्याख्या को देखेंगे और उसके बाद उसके आंसर को देखेंगे कि इस क्वेश्चन का कौन सा आंसर राइट है। ठीक है, तो अगले के अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर दो, निम्नलिखित मानव निर्मित रेशे में रेशों में कौन सा कृत्रिम रेशम कहलाता है? Option A acrolein, option B polyester, option C nylon, option D rayon. तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर दूसरा है और दूसरा का राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? दूसरे का राइट आंसर होगा ऑप्शन डी रेयान। दोस्तों आपको बता दें कि रेयान पुनर्जीवित सेलुलोज से निर्मित एक फाइबर है, क्योंकि इसका उत्पादन प्राकृतिक रूप से मिलने वाले बहुलकों से प्राप्त किया जाता है। रेयान प्राकृतिक स्रोत काष्ठ लुगदी से प्राप्त किया जाता है। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर दो का राइट आंसर डी हो जाएगा रेयान। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर तीन, वह गैस जो रक्त में कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन बनाती है जिससे दम घुटता है। Option A carbon dioxide, option A carbon monoxide, option B nitrogen, option C carbon dioxide, option D chlorofluorocarbon. तो दोस्तों आप सभी जानते हैं कि कार्बन मोनोऑक्साइड इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। आपको पता होगा कि कार्बन मोनोऑक्साइड अधिक मात्रा में शरीर के अंदर पहुंच जाए तो दम घुटने लगता है तथा मृत्यु भी हो सकती है। कार्बन मोनोऑक्साइड हीमोग्लोबिन के साथ क्रिया करके कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन बनाती है। ठीक है, तो अगले क्वेश्चन पे चलते हैं और क्वेश्चन नंबर तीसरे का राइट आंसर हो जाएगा ए, कार्बन मोनोऑक्साइड। अगले क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चार, क्वेश्चन नंबर चार है दोस्तों, प्रतिजैविक के उपचार में प्रभावी है। प्रतिजैविक के उपचार में प्रभावी है। Option A influenza, option B hepatitis A, option C dengue बुखार, ऑप्शन डी हैजा। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर चार का जो राइट आंसर है वो क्या है आप बताइए। प्रतिजैविक के उपचार में प्रभावी है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन डी हैजा। क्वेश्चन नंबर चार का राइट आंसर हैजा हो जाएगा, ऑप्शन डी राइट आंसर। आपको पता होगा कि प्रतिजैविक का उपयोग हैजा के उपचार में किया जाता है। हैजा एक संक्रामक रोग है, यह विब्रियो कालेरी नामक जीवाणुओं द्वारा फैलता है। ठीक, अगले क्वेश्चन की ओर क्वेश्चन नंबर पाँच पे चलते हैं। पाँच नंबर क्वेश्चन है, आमतौर पर खाद्य सामग्री को रखने के लिए पैट बोतलों और जारों का प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन ए रेयान यानी कृत्रिम रेशा, option B polyamide, option C polyester, option D acrolein. तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर पाँच का राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन सी पॉलीएस्टर। और दोस्तों आपको पता होगा कि आमतौर पर खाद्य सामग्री को रखने के लिए पैट बोतलों और जारों का प्रयोग किया जाता है, क्योंकि पैट एक सुपरिचित प्रकार का पॉलिएस्टर होता है, तो इसलिए राइट आंसर सी पॉलिएस्टर हो जाएगा। ठीक, अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर छः, जब धात्विक चालक में विद्युत धारा प्रवाहित होती है, जब धात्विक चालक में विद्युत धारा प्रवाहित होती है तो चालक में उत्पादित ऊष्मा की मात्रा इसके डैश पर निर्भर करती है। ऑप्शन ए पदार्थ और मोटाई, ऑप्शन बी पदार्थ लंबाई और मोटाई, ऑप्शन सी पदार्थ और लंबाई, ऑप्शन डी लंबाई और मोटाई। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर छः का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी हो जाएगा पदार्थ लंबाई और मोटाई। ठीक है, अब अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सात। दोस्तों अगर आप हमारे YouTube channel update your GS को Subscribe नहीं किए हैं तो आप Subscribe कर लीजिए, क्योंकि ऐसी ही वीडियो इस चैनल पर डेली रात आठ बजे आती रहती है। ठीक है, चैनल को Subscribe और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक कर लीजिएगा और अच्छा लगे तो शेयर भी कर दीजिएगा। ठीक है, चैनल का लोगो इस प्रकार है। तो दोस्तों समय को न बर्बाद करते हुए हम अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सात, मांसपेशियों की सुचारू क्रिया के लिए डैश खनिजों की पर्याप्त मात्रा में आवश्यकता होती है। ऑप्शन ए हो जाएगा आयोडीन एवं फ्लुओरीन, ऑप्शन बी हो जाएगा लौह एवं आयोडीन, ऑप्शन सी लौह एवं कैल्शियम, ऑप्शन डी सोडियम एवं पोटेशियम। क्वेश्चन नंबर सात का जो राइट आंसर है ऑप्शन सी हो जाएगा लौह एवं कैल्शियम। गौरतलब है कि मांसपेशियों की सुचारू क्रिया के लिए लोहे एवं कैल्शियम खनिजों की पर्याप्त मात्रा में आवश्यकता होती है, लौह एवं कैल्शियम। ठीक, अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर आठ।
वायुमंडल में उपस्थित गैसें जो पौधा घर प्रभाव का कारण है। वायुमंडल में उपस्थित गैसें जो पौधा घर प्रभाव का कारण है। ऑप्शन ए मीथेन, जलवाष्प, carbon dioxide. Option B carbon dioxide, oxygen, nitrogen. Option C carbon dioxide, sulphur dioxide, methane. Option D हो जाएगा नाइट्रस ऑक्साइड, ऑक्सीजन और जलवाष्प। तो इसमें से कौन सा कूट सही है दोस्तों? तो दोस्तों आपको बता दें कि इसका राइट आंसर हो जाएगा ए, मीथेन, जलवाष्प और कार्बन डाइऑक्साइड। ठीक है दोस्तों। दोस्तों आपको पता होगा कि सूर्य की किरणें जो पृथ्वी से परावर्तित होकर अंतरिक्ष में जाती हैं, कार्बन डाइऑक्साइड की बढ़ती मात्रा इस इसको रोक लेती हैं, जिससे पृथ्वी के तापमान में निरंतर वृद्धि होती रहती है। यह प्रभाव गंधाघर प्रभाव ग्रीन, यह प्रभाव ग्रीन हाउस इफेक्ट कहलाता है। ठीक, carbon dioxide, methane, carbon dioxide, methane, जलवाष्प, नाइट्रस ऑक्साइड जैसी गैसें इसके लिए उत्तरदायी हैं। राइट आंसर ये हो जाएगा मीथेन, जलवाष्प, कार्बन डाइऑक्साइड। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर नौ। क्वेश्चन नंबर नौ हमारा है, आहारी होते हैं, आहारी होते हैं। ऑप्शन ए कोलेजन रेशों से बनते हैं, ऑप्शन बी प्रोटीनों से बने होते हैं, ऑप्शन सी रुक्षांश, यहाँ बिंदी हो जाएगी, रुक्षांश भी कहलाते हैं, ऑप्शन डी हो जाएगा सेलुलोज और प्रोटीनों से बने बनते हैं। तो क्वेश्चन नंबर नौ का दोस्तों राइट आंसर क्या होगा आप बताइए। क्वेश्चन नंबर नौ का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन सी, रुक्षांश भी कहलाते हैं। <clears throat> जैसे कि आहारीय रेशे, आहारीय रेशे आहार में उपस्थित रेशे तत्व को कहते हैं। ये पौधों से मिलने वाले ऐसे तत्व हैं जो स्वयं तो अपाच्य होते हैं, लेकिन मूल रूप से पाचन क्रिया को सुचारू बनाने में अत्यावश्यक योगदान करते हैं। आहारी रेशे को रुक्षांश के नाम से जाना जाता है, तो इसलिए रुक्षांश भी कहलाते हैं, इसलिए इसका राइट आंसर सी हो जाएगा। आहारी रेशे को रुक्षांश के भी नाम से जाना जाता है। अब हम इस वीडियो के लास्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। लास्ट क्वेश्चन दस नंबर है दोस्तों, और क्या है क्वेश्चन? शर्करा को एल्कोहल में परिवर्तित करने की प्रक्रिया किस नाम से जानी जाती है? शर्करा को एल्कोहल में परिवर्तित करने की प्रक्रिया किस नाम से जानी जाती है? ऑप्शन ए पाश्चरीकरण, ऑप्शन बी जीवाणुनाशक, ऑप्शन सी समांगीकरण, ऑप्शन डी किण्वन। तो दोस्तों शर्करा को एल्कोहल में, एल्कोहल लिखा है, एल्कोहल में परिवर्तित करने की प्रक्रिया किण्वन के नाम से जानी जाती है। ठीक है दोस्तों, किण्वन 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 के नाम से जानी जाती है। ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा किण्वन। दोस्तों आपको बता दें किण्वन किण्वन एक जैव रासायनिक प्रक्रिया है जिसमें जटिल कार्बनिक यौगिक सूक्ष्म सजीवों की सहायता में सरल कार्बनिक यौगिक में विघटित होता है तथा इस प्रक्रिया में ऑक्सीजन की आवश्यकता नहीं होती है। इस प्रक्रिया के द्वारा एल्कोहल यानी शराब का निर्माण किया जाता है। गन्ने की शक्कर की किण्वन प्रक्रिया है। ठीक है, तो दोस्तों दोस्तों चैनल को Subscribe कर लेना दोस्तों, जिससे हमारे अगले वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच सके। धन्यवाद। चैनल को Subscribe और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। वीडियो को पूरा पूरा देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, बहुत बहुत धन्यवाद।